प्रदेश में मौजूदा राजनीतिक हालात पर हमारे संवाददाता ने JMM नेता Mathura Mahto से बातचीत की। JMM नेता Mathura Mahto ने कहा कि राज्यपाल को जनता के हित में काम करना चाहिए और चुनाव आयोग के बंद लिफाफे लिफाफे का खुलासा करना चाहिए। पिछले कई दिनों से प्रदेश में भ्रम की स्थिति बनी हुई है, लेकिन सरकार अब अपने काम में लग गई है।
को राज्यपाल के आने के साथ ही जो शुरू हुआ है सरकार गिरने गिराने, सरकार के जाने रहने को लेकर अटकलों का बाजार, वो अभी भी गर्म है। हालांकि जेएमएम की तरफ से अगर कहें तो लगातार बैठकों का दौर जारी है महागठबंधन के तमाम विधायकों के साथ, लेकिन कल देर रात मुख्यमंत्री ने जब जेएमएम और महागठबंधन के नेताओं के साथ, विधायकों के साथ, मंत्रियों के साथ बैठक की और उसके बाद एक प्रेस कॉन्फ्रेंस में महागठबंधन के नेताओं ने स्पष्ट तौर पे कहा कि भाई इसकी वजह से जो पिछले चार दिनों से ऊहापोह की स्थिति बनी हुई है, उससे सरकार के कामकाज को कामकाज में परेशानी आ रही है, सरकार कामकाज नहीं कर पा रही है। ऐसे में अब नए सिरे से रणनीति बना करके सब लोगों को फिर से काम में जुट जाने का आदेश दिया गया है। अभी जेएमएम के वरिष्ठ नेता, पूर्व मंत्री और पार्टी के मुख्य सचेतक विधानसभा में Mathura Mahto हैं हमारे साथ में। हम इनसे जानते हैं कि कल देर रात तक जो बैठक हुई उसमें क्या कुछ सामने आया और किस तरीके से अब आगे जेएमएम की रणनीति होगी। क्या अब जेएमएम की क्या रणनीति है?
देखिए, हम लोग रणनीति के तहत नहीं चलते हैं और हमारा जो है, जो स्थिति है जनता के बीच में वहाँ पर की सरकार को लेकर, तो इसको क्लियर करना है महामहिम राज्यपाल को, ताकि ये वहाँ पर की स्थिति नहीं हो और जो भी निर्णय हो उसको तत्काल करे, ताकि राजहित में लोग काम करें और काम को गति मिले। इसके लिए बैठक में यह तय हुआ है, अपने सभी यूपीए गठबंधन के लोग हम लोग थे, उसमें यही तय हुआ है कि अपने काम काज में हम लोग लगे और जो भी परिस्थिति बनेगा उसका हम लोग उसी हिसाब से हम लोग आगे बढ़ेंगे।
मतलब आज जो बैठकों का दौर चल रहा था मुख्यमंत्री आवास में, आज वो बैठक नहीं होगी। बैठक तब होगी जब राजभवन से कुछ आएगा।
हाँ, किसी तरह का कोई पहल होगा तब ना, अभी तक तो किसी तरह का कोई पहल है ही नहीं, इसलिए सभी लोग अपने अपने काम में लगे हुए हैं। उस तरह जो भी निर्देश होगा फिर पार्टी का फिर लोग देखा जाएगा।
इस सरकार के कामकाज को किसी तरीके से परेशानी ना हो, दिक्कत ना हो, आम जनता को परेशानी ना हो, उनका काम ना रुके, इसको लेकर के अब एक बार फिर से इस राजनीतिक उठापटक और गहमा-गहमी के से परे हट करके सबको काम में जुट जाने का निर्देश मुख्यमंत्री के तरफ से दिया गया है। और आज से अगर कहा जाए तो अब सारी चीज़ें सामान्य हो जाएंगी। एक तरह से कहा जाए तो सारे लोग, सारे मंत्री, सारे विधायक जो हैं अपने कामों में जुट जाएंगे और एक तरह से कहा जाए तो पुराने ढर्रे पे सारी चीज़ें लौट आएंगी। जो बैठकबाजी का जो दौर था उसको अभी फ़िलहाल विराम दिया गया है इस बात को लेकर के कि जब तक राजभवन से कुछ नहीं आता, राजभवन से आने के बाद फिर सारे एनडीए के लोग बैठेंगे, महागठबंधन के लोग बैठेंगे और उसके बाद फिर ये निर्णय होगा कि आगे क्या कुछ करना है, उसके बाद फिर काम करेंगे। कैमरा पर्सन नलिन के साथ मनोज, kashish news, रांची।